हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं पवन और आप देख रहे हैं pawan info tech चैनल। दोस्तों, एक्सेल की फार्मूला और फंक्शन की इस सीरीज में आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे true फंक्शन और false function का उपयोग करना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। थियरी के लिए सबसे पहले हेडिंग नोट करेंगे true. true फंक्शन का उपयोग बिना किसी आर्गुमेंट या फंक्शन का उपयोग किए डायरेक्ट सेल में ट्रू वैल्यू डिस्प्ले करने के लिए किया जाता है। इसका रूल है, किसी भी सेल में इक्वल का साइन लगाइए, true टाइप करके ओपन क्लोज पैरेंथेसिस लगाकर एंटर की प्रेस करिए। जैसे ही एंटर की प्रेस करेंगे उस सेल में वैल्यू डिस्प्ले होगा true. साथ ही साथ false हेडिंग भी नोट करेंगे क्योंकि true के साथ साथ हमें false को भी समझना है। सेम ही इसकी भी परिभाषा है। false फंक्शन का उपयोग बिना किसी आर्गुमेंट या फंक्शन का उपयोग किए डायरेक्ट सेल में false वैल्यू डिस्प्ले करने के लिए किया जाता है। इसका भी रूल सेम है true की तरह। किसी भी सेल में इक्वल साइन लगाना है, टाइप करना है false, ओपन क्लोज पैरेंथेसिस लगाकर एंटर की प्रेस कर देना है। ये दोनों ही फंक्शन किसी भी सेल में कोई भी आर्गुमेंट नहीं लेते हैं और जिस फंक्शन को आपने टाइप किया होगा वही उस सेल में उसी वैल्यू को रिटर्न कर देते हैं। जैसे अपने जैसे आपने equal true open close parenthesis करके एंटर करा होगा तो true ही रिजल्ट रिटर्न कर देगा और यदि false टाइप करा होगा तो false वैल्यू ही रिटर्न कर देगा। इसके एग्जाम्पल के लिए हमने थियरी में कोई भी एग्जाम्पल नहीं रखा है। इसका जो भी एग्जाम्पल है सीधे हम अपने वर्कशीट के अंतर्गत सीखेंगे। तो चलिए अब चलते हैं सीधे अपने वर्कशीट पर। दोस्तों अभी हम अपने एक्सेल वर्कशीट के अंतर्गत आ चुके हैं और सबसे ऊपर हेडिंग देखिए हमने दिया हुआ है true and false function और इस टेबल के अंतर्गत हमने तीन कॉलम लेके रखा है। पहले वाले में हमने कुछ डेटा टाइप करा है, दूसरे में रिजल्ट और तीसरे में डायरेक्ट फंक्शन। दोस्तों कुछ ये मैथ के सवाल हैं जिन्हें हमें एक्सेल के अंतर्गत सॉल्व करना है और यदि हम सॉल्व करते हैं तो इसका रिजल्ट हमें क्या डिस्प्ले होता है, जैसे रिजल्ट के रूप में true या false. तो चलिए सबसे पहले हम चेक कर लेते हैं पहले वाले इस डेटा को कि अगर जो हम इसे एक फंक्शन के रूप में यूज करें तो वो कैसे दिखाई देगा। तो हमने यहाँ पर इस सेल को सेलेक्ट करा, इक्वल का साइन लगाया और टाइप करा 201 ग्रेटर देन 205। दोस्तों अभी एंटर करने से पहले ही देखें जो डेटा आपको दिख रहा है कि 201 बड़ा है 205 से, तो क्या यह सही है? बिल्कुल नहीं। तो यहाँ पर आपको आंसर मिलेगा false. चलिए एंटर की प्रेस करते हैं तो देखिए यहाँ पे आपको रिजल्ट मिल रहा है false. ऐसे ही दोस्तों दूसरा यहाँ पर देखें हमारे पास डेटा है 205 ग्रेटर देन 201। एक सेल को सिलेक्ट करा, इक्वल का साइन लगाया और यही वैल्यू टाइप करा 205 ग्रेटर देन 201 और एंटर की प्रेस करेंगे, आंसर होगा true क्योंकि 205 बड़ा है 201 से। ऐसे ही देखें तो हमने मैथ के और भी सवाल यहाँ पर एग्जाम्पल के रूप में रखे हैं जिसके आगे आपको सिर्फ व सिर्फ देखकर true और false यहाँ पर डिस्प्ले करना है। तो वो कैसे आप कर सकते हैं इस तरह। तो अभी आपने देखा हमने सारे फंक्शन को आपके सामने चलाया है। चलिए एक बार सभी फंक्शन को यहाँ मैं दोबारा चला देता हूँ फास्ट वे में और उसके बाद से फिर से हम डायरेक्ट फंक्शन यहाँ पर इंसर्ट करना आपको बताता हूँ। अभी देखा दोस्तों, सभी के सभी इस डेटा पर हमने इक्वल साइन लगाकर एक फार्मूला के रूप में हमने टाइप करा तो यहाँ पर इसके सामने आंसर डिस्प्ले हो रहा है। लेकिन अगर जो इस फंक्शन या फार्मूले को हमको चलाना नहीं हो, डायरेक्ट ही उसके सामने हमें आंसर डिस्प्ले करना है कि यह वैल्यू false है या true है, तो हम कैसे करेंगे? सिंपल इसका ट्रिक है, इक्वल साइन लगाइए और अगर जो वैल्यू false है तो टाइप करिए false, ओपन क्लोज पैरेंथेसिस लगाइए और एंटर की प्रेस कर दीजिए। जैसे ही एंटर की प्रेस करेंगे वहां पर false का मैसेज डिस्प्ले हो जाएगा। अगर जो वैल्यू true है तो इक्वल साइन लगाइए और टाइप करिए true, ओपन क्लोज पैरेंथेसिस लगाइए, एंटर की प्रेस करिए, यहाँ पे रिजल्ट डिस्प्ले होगा true. अगर जो आपको ओपन क्लोज पैरेंथेसिस नहीं लगाना है तो सिंपल आप अपने इस फंक्शन का नाम टाइप करिए, एंटर की प्रेस कर दीजिए, मैसेज वही डिस्प्ले होगा जो अभी आपने ओपन क्लोज पैरेंथेसिस करके चलाया था। जैसे false के लिए equal sign F A L S E और एंटर की प्रेस कर देना है, रिजल्ट आपके सामने होगा। तो इस प्रकार दोस्तों आप आसानी से जहां पर भी आपको ऐसा लगता हो जहां हमें true का मैसेज डिस्प्ले करना है या false का मैसेज डिस्प्ले करना है तो इसका उपयोग कर सकते हैं। यह तो था बिगिनर और एडवांस, जिसमें सिंपल तरीका और हमने फंक्शन के स्टाइल से यहाँ पर निकाल कर आपको दिखाया। चलिए true और false फंक्शन का एक और एग्जाम्पल हम देख लेते हैं। true एंड false फंक्शन का यह एग्जाम्पल टू है। यहाँ पर दोस्तों देखें हमने एक टेबल बना के रखा है जिसमें चार कॉलम हमने लिया हुआ है। पहले में है प्रोडक्ट नेम, दूसरे में है रिक्वायर्ड क्वांटिटी और तीसरे में प्रोडक्शन और चौथे में है रिजल्ट। प्रोडक्ट नेम में हमने रखा है पेन, कैप, कवर और इंक और रिक्वायर्ड क्वांटिटी है किसी कस्टमर द्वारा 120, 60, 135 और 20 और प्रोडक्शन अभी हमारे पास है 115, 60, पंचानवे और 20। इसमें हमें तुलना करना है कि कौन सी वैल्यू अभी उपलब्ध है और कौन सी वैल्यू कम है या फिर ज़्यादा है। तो सिंपल वे में उस सेल में इक्वल साइन लगाइए और पहले वैल्यू वाले सेल को सेलेक्ट करिए, दोबारा इक्वल का साइन लगाइए और दूसरे वाले सेल वैल्यू को सेलेक्ट करिए और एंटर की प्रेस करिए। आंसर आपके सामने डिस्प्ले हो जाएगा true या false. अभी फिलहाल आप देख रहे होंगे कि false मैसेज डिस्प्ले कर रहा है। इसका मतलब यह है कि रिक्वायर्ड वैल्यू के बराबर नहीं है प्रोडक्शन, कम है तो अभी प्रोडक्शन की इसकी आवश्यकता है। इसी फंक्शन को या फार्मूले को हम नीचे की तरफ भी अप्लाई करते हैं। फिल हैंडल बटन पर डबल क्लिक करेंगे तो यह नीचे की तरफ भी अप्लाई हो जाएगा। अभी देखें कैप को तो रिक्वायर्ड क्वांटिटी है 60 और प्रोडक्शन है 60, तो यहाँ पे मैसेज डिस्प्ले कर रहा है true. और वहीं पर कवर की बात कर लें तो 135 रिक्वायर्ड है और पंचानवे ही प्रोडक्शन हुआ है, तो यहाँ पे मैसेज डिस्प्ले हो रहा है false.
और इंक की बात कर लें तो रिक्वायर्ड क्वांटिटी है 20 और प्रोडक्शन है 20, तो यहाँ पे मैसेज डिस्प्ले कर रहा है true. यह तो बिल्कुल ही सिंपल तरीका था। इसके अतिरिक्त अगर जो आप इफ फंक्शन के साथ भी इसका उपयोग करना चाहते हैं तो आसानी से कर सकते हैं, लेकिन वो थोड़ा लंबा हो जाएगा। फिर भी इस एग्जाम्पल में हम इसे देख लेते हैं। तो हमने इस सेल को सेलेक्ट करा, इक्वल का साइन लगाया, टाइप करा इफ, टैब की प्रेस करेंगे फंक्शन पूरा करने और ओपन पैरेंथेसिस लाने के लिए। अब सबसे पहले हम पहली वैल्यू को सेलेक्ट करेंगे, इक्वल का साइन लगाएंगे, दूसरी वैल्यू को सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद कामा लगाएंगे और डबल कोटेशन में हम अपना मैसेज टाइप कर लेंगे, जैसे बराबर हुआ तो true और यदि बराबर नहीं हुआ तो false. false और true की जगह पे आप जो चाहें वो मैसेज यहाँ पर टाइप कर सकते हैं, जैसे good, not good, good, bad या एनीथिंग। अब फाइनली एंटर की प्रेस करेंगे तो देखिए यहाँ पे फिलहाल मैसेज शो कर रहा है false, क्योंकि यहाँ पर प्रोडक्शन रिक्वायर्ड के अनुसार नहीं हुआ। अब इसे भी फिल डाउन कर लेते हैं। जैसे ही फिल डाउन करेंगे तो इसका आंसर आपके सामने डिस्प्ले हो जाएगा। देखिए true वैल्यू यहाँ पर भी आई थी और यहाँ पर भी। तो इन दोनों का उपयोग करके आप आसानी से true और false का उपयोग करते हुए जान सकते हैं कि वह वैल्यू true है कि नहीं और साथ ही साथ उसके बराबर है कि नहीं। तो इस प्रकार दोस्तों आज के वीडियो में आपने सीखा true एंड false फंक्शन का उपयोग करना। आशा करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों यदि आप हमारे द्वारा बनाए गए एक्सेल की सभी फाइल, उसकी वीडियो की लिंक तथा उसकी परिभाषा की पीडीएफ चाहते हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने एक लिंक रखा है, जाइए उसे चेक कीजिए, वहां पर सारी प्रक्रिया हमने समझा कर रखी हुई है। मिलते हैं दोस्तों आपको न्यू वीडियो में न्यू टिप्स एंड ट्रिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।